नमस्कार बच्चों, मैं वंदना केंद्रीय विद्यालय सीआरपीएफ रामपुर, आगरा संभाग से आप सभी का पुनः स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज हम कक्षा प्रथम की हिंदी की पाठ्य पुस्तक रिमझिम के पाठ नौ, बंदर और गिलहरी के प्रश्नोत्तर व अभ्यास कार्य को हल करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला भाग है गप्पे। इसमें आपको दी गई वस्तु की तुलना उसी के जैसी लगने वाली किसी दूसरी वस्तु से करनी है। जैसे बंदर की पूंछ लंबी थी, इतनी लंबी थी, इतनी लंबी थी जैसे सड़क। सड़क भी लंबी होती है और बंदर की पूंछ भी लंबी है। इसी तरह से चूहे की पूंछ इतनी घनी थी, इतनी घनी थी, इतनी घनी थी जैसे जंगल। भालू इतना मोटा था, इतना मोटा था, इतना मोटा था जैसे हाथी। ऊँट इतना ऊँचा था, इतना ऊँचा था, इतना ऊँचा था जैसे पहाड़। पहाड़ ऊँचे होते हैं ना। चूहियाँ इतनी छोटी थी, इतनी छोटी थी, इतनी छोटी थी जैसे चींटी। कुत्ते की पूंछ इतनी टेढ़ी थी, इतनी टेढ़ी थी, इतनी टेढ़ी थी जैसे जलेबी। कोयल की आवाज़ इतनी मीठी थी, इतनी मीठी थी, इतनी मीठी थी जैसे शहद। आप किसी और मीठी चीज़ की तुलना भी कर सकते हो, जैसे चीनी, मिठाई। गुदगुदी। बच्चों, कहानी में बंदर को गुदगुदी हुई। अपनी दोस्त को गुदगुदी करो, पेट पर, पीठ पर, गर्दन पर, हथेली पर और तलवे पर। अब देखो क्या हुआ। उसके बाद अब खुद को गुदगुदी करके देखो, अब क्या हुआ। बच्चों, इस कार्य को आपको करके देखना है। आप किसी दोस्त को गुदगुदी कीजिए और देखिए कि क्या होता है। जब आप दोस्त को गुदगुदी करोगे तो वो हंसने लगेगा, लेकिन जब आप खुद को गुदगुदी करते हो तो आपको हंसी नहीं आएगी। क्या करोगे? गिलहरी ने बंदर की पूंछ से झूला झूला। तुम इन चीज़ों से क्या क्या करोगे, करके दिखाइए। आपको यहाँ पर तीन चीज़ें दी गई हैं, रुमाल, पेंसिल, फूटा। तो बताइए आप रुमाल से क्या कर सकते हो? हम्म, रुमाल से आप चेहरा साफ करते हो, हाथ साफ कर सकते हो और नाक साफ कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप रुमाल को आंखों पर बांधोगे तो आप आंख में चोली भी खेल सकते हो। पेंसिल से आप लिख सकते हो और ड्राइंग बना सकते हो। फूटा, इससे आप लाइनें खींच सकते हो और किसी वस्तु की लंबाई या ऊंचाई को माप सकते हो।
क्या क्या? तुम तो इतनी सारी चीज़ें खाते हो, जैसे दूध, भात, संतरा, केला, इनके अलावा तुम और क्या क्या खाते हो? बच्चों, आप जो चीज़ें भी खाते हो उनके नाम इसके उत्तर में लिख सकते हैं, जैसे रोटी, सब्जी, दाल, चावल, केक, आइसक्रीम, मिठाई, फल आदि। अब बताओ गिलहरी क्या क्या खा लेती होगी? सोचो और बताओ। गिलहरी मूंगफली, काजू, किशमिश, बादाम, अनाज, अखरोट, फल आदि चीज़ें खा लेती होगी। हम्म अभी बंदर के बारे में बताना है कि बंदर क्या क्या खा लेता होगा। बंदर चना, अमरूद, केला, संतरा, रोटी, ब्रेड, बिस्कुट आदि चीज़ें खा लेता होगा। कौन कौन? बच्चों, यहाँ पर दिए गए जानवरों में से आपको बताना है कि इन जानवरों में कौन कौन उछल कूद करता होगा। जानवर हैं शेर, कुत्ता, ऊँट, गाय, खरगोश, गधा, चूहा, बिल्ली, गिलहरी और हाथी। तो बच्चों, उछल कूद करने वाले जानवर हैं गिलहरी, कुत्ता, चूहा, बिल्ली, खरगोश। बच्चों, ये जानवर उछल कूद इसीलिए कर पाते हैं क्योंकि इनका वज़न भी कम होता है और शरीर लचीला होता है। उछल कूद नहीं करने वाले जानवर कौन से हैं? गाय, शेर, गधा, हाथी, ऊँट। ये अपने भारी वज़न और ऊंचाई के हिसाब से उछल कूद नहीं कर पाते हैं। अभी आपको गृह कार्य दिया जाएगा। यहाँ पर दिए गए जानवरों को आप ध्यान से देखिए और बताइए कि इन जानवरों में कौन लंबी पूंछ वाले जानवर हैं और कौन छोटी पूंछ वाले जानवर हैं। आशा करती हूँ कि आपको यह अभ्यास कार्य समझ आया होगा। धन्यवाद।